हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं विवेक फ्रॉम FinTaxpro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड टैक्सेशन की। एंड आज हम लोग सीखने वाले हैं ITR filing for freelancers. तो चलिए चलते सीधे स्क्रीन पे, पहले समझते हैं कौन सी ITR आपको फाइल करनी है, उसके बाद चलेंगे कंपटीशन की तरफ एंड लास्ट में आपको दिखाऊंगा ITR filing income tax portal के ऊपर किस तरीके से आपको करनी होती है। So guys we are on the screen now. सबसे पहले समझेंगे कुछ बेसिक कंसेप्ट्स ITR filing से रिलेटेड, जो कि एक फ्रीलांसर को समझना बहुत जरूरी है। Taxation scheme from for freelancers, यहाँ पर दो टैक्सेशन स्कीम्स आती हैं जो कि एक फ्रीलांसर ऑप्ट कर सकता है। एक होती है normal taxation, second one is presumptive taxation. Normal taxation में जो आप, आपकी ग्रॉस रिसीट है उसमें से आप जो आपके एक्चुअल एक्सपेंसेस है, नॉर्मल के अंदर आप अपने एक्चुअल एक्सपेंसेस को, एक्चुअल इनकम को बुक करते हैं एंड जो भी आपकी इनकम आती है उसके ऊपर आप टैक्स की पेमेंट करते हैं। प्रिजम्पटिव टैक्सेशन के अंदर क्या होता है? प्रिजम्पटिव टैक्सेशन एक सिंपल स्कीम होती है, इसके अंदर आपके ग्रॉस रिसीट्स के ऊपर एक स्पेसिफिक परसेंटेज लगाई जाती है एंड उसके बेसिस पर आपके प्रॉफिट कैलकुलेट किए जाते हैं। जैसे कि अब यहाँ पर दो प्रिजम्पटिव स्कीम हमारी इनकम टैक्स के अंदर होती है, एक होती है सेक्शन 44 AD की और एक होती है सेक्शन 44 ADA के अंदर। Now as a freelancer अभी हम डिस्कस करेंगे, आप हो सकता है बहुत टाइप की सर्विसेज प्रोवाइड करते हो, तो आप कौन से सेक्शन के अंदर फॉल करेंगे अभी थोड़ी देर में हम डिस्कस करेंगे। सेक्शन नंबर 44 AD जो होता है वो बिजनेसेस के लिए होता है, जहां पर आपको अपनी टर्नओवर का 6% या फिर 8% जो है प्रॉफिट डिक्लेयर करना पड़ता है। अभी डिटेल में समझेंगे इन सेक्शंस को। दूसरा होता है 44 ADA। 44 ADA professionals के लिए होता है, doctor, accountant, engineer, legal services के लिए 44 ADA जो, जो है वो ऑप्ट की जाती है। यहाँ पर आपको ग्रॉस रिसीट्स का 50% प्रॉफिट जो है वो डिक्लेयर करना पड़ता है। अगर आपको 8 लाख की रिसीट हुई है पूरे ईयर में तो ये माना जाता है 8 लाख का 50% यानी 4 लाख रुपये आपकी इनकम कंसीडर कर ली जाती है। तो इस तरीके से ये presumptive taxation scheme income tax के अंदर काम करती है। नाउ ये ऑप्शन आपके पास है कि आप कौन सी स्कीम में जाना चाहते हैं, आप नॉर्मल टैक्सेशन में जाना चाहते हैं या प्रिजम्पटिव टैक्सेशन में जाना चाहते हैं। सो, एक बार आप ऑप्ट कर लीजिए ध्यान से, क्योंकि बाद में फिर इसमें स्विच करने में काफ़ी दिक्कत होती है। इसीलिए अगर आप प्रिजम्पटिव में ऑप्ट चल रहे हैं तो प्रिजम्पटिव को ही ऑप्ट कीजिए। नॉर्मल टैक्सेशन अगर आप प्रीवियस ईयर में आपने नॉर्मल टैक्सेशन के अंदर जो है किया था तो नॉर्मल टैक्सेशन से आप अपनी ITR फाइल कीजिए। इस केस में जनरली जो है आपको ITR 3 फाइल करनी होती है, आपको अपने सारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने होते हैं, आपको पूरी कंपटीशन करनी होती है, पूरे बैलेंस शीट पीएनएल आपके प्रिपेयर होते हैं जब आप नॉर्मल टैक्सेशन करते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली आपका एक्चुअल प्रॉफिट जो है वो आपके actual profit and loss account से ही निकल के आता है। तो आपको अपना पीएनएल अकाउंट बनाना होता है एंड आपको अपनी बैलेंस शीट भी प्रिपेयर करनी होती है और आपको अपनी अकाउंटिंग करवानी पड़ती है अगर आप नॉर्मल टैक्सेशन स्कीम में जाते हैं तो। दूसरा, प्रिजम्पटिव टैक्सेशन में आपको अकाउंटिंग की जरूरत नहीं होती, लेकिन प्रिजम्पटिव टैक्सेशन की भी लिमिट्स होती हैं कुछ। 44 AD की लिमिट जो है वो 2 करोड़ की होती है, 44 ADA की जो लिमिट होती है वो 50 लाख की होती है। तो इस लिमिट के अंदर है तभी आप ये प्रिजम्पटिव टैक्सेशन की स्कीम्स को ऑप्ट कर पाएंगे। चलिए आगे फर्दर समझते हैं प्रिजम्पटिव टैक्सेशन स्कीम जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस की 44 AD and 44 ADA।
तो अगर आप बैंकिंग से रिसीट आपने ली है उस केस में आप सिक्स परसेंट जो है मिनिमम प्रॉफिट दिखा सकते हैं, सिक्स परसेंट से कम आप नहीं दिखा सकते। अगर उससे कम दिखाना चाहते हैं तो आपको I T R three file करनी है, आपको आप, आपका टैक्स ऑडिट करवाना पड़ सकता है। साथ ही में अगर आप कैश में रिसीट आपने ली है तो कैश रिसीट का आपको मिनिमम एट परसेंट जो है प्रॉफिट दिखाना होता है। और उसके अलावा कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं होती। मैक्सिमम लिमिट आप ten percent, twenty percent, twenty five percent कितना भी दिखा सकते हैं, मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। मिनिमम आपको इतना प्रॉफिट जो है वो शो करना पड़ेगा सेक्शन नंबर 44 ए डी के अंदर। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर हम कैसे आइडेंटिफाई करें कि हम कौन से प्रिजम्पटिव Taxation स्कीम में जा सकते हैं, क्योंकि प्रिजम्पटिव Taxation के अंदर भी दो स्कीम होती है, एक होता है फोर्टी फोर ए डी जो कि बिजनेस के लिए होती है, एक forty four A D A. अभी आपको समझाऊंगा कैसे आपको आइडेंटिफाई करना है एज अ फ्रीलांसर कि आपकी जो सर्विसेज हैं वो कौन से सेक्शन के अंदर फॉल होती हैं। बस थोड़ी देर में पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा आप। आज जो है मैं फ्रीलांसर से रिलेटेड ही सारी चीज़ें डिस्कस करने वाला हूं, सो आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने के लिए मिलेंगी। सेक्शन 44 ए डी ए, यहाँ पे आपको कितने प्रॉफिट्स डिक्लेयर करने होते हैं। ये प्रॉफिट की जो लिमिट है ना ये आपके काम आएगी जब आप ITR फाइल करेंगे, वहाँ पे भी हम ये इसका यूज़ करेंगे। तो 44 ए डी ए में अगर आप फॉल करते हैं तो 50% ऑफ ग्रॉस रिसीट जो है वो आपको दिखाना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल मान लीजिए आप एक लॉयर हैं, एडवोकेट है, लीगल सर्विसेज आप देते हैं, आपने पूरे ईयर में 9 लाख की लीगल सर्विसेज जो है वो ग्रॉस रिसीट आपको मिली, आपके बैंक में 9 लाख रुपीज़ आए हैं जो कि आपकी लीगल सर्विसेज के बिहाफ पर आए हैं। उसका आपको 50% मिनिमम दिखाना ही दिखाना पड़ेगा, यानी 4,50,000 आपको अपनी टोटल इनकम जो है दिखानी पड़ेगी अगर आप 44 ए डी ए के अंदर जाना चाहते हैं। तो अगर आप प्रिजम्पटिव Taxation को ऑप्ट करना चाहते हैं तो। और मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं होती। आप चाहते हैं कि आप पूरा का पूरा जो 9 लाख आया है आप पूरा 100% अपनी इनकम दिखाएं तो बिल्कुल दिखा सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, मिनिमम की लिमिट होती है कि 44 ए डी ए के अंदर 50% ऑफ ग्रॉस रिसीट जो है वो आपको मिनिमम एटलीस्ट अपने प्रॉफिट्स को शो करना ही करना पड़ेगा। चलिए मूविंग फर्दर, टर्नओवर लिमिट आप समझते हैं। टर्नओवर लिमिट क्या है, मतलब कब आप जो है ऑप्ट कर सकते हैं प्रिजम्पटिव Taxation के अंदर, कब आप 44 ए डी में फॉल करेंगे, कब आप 44 ए डी ए में फॉल करेंगे, क्योंकि दोनों में डिफरेंस है। यहाँ अगर आप 44 ए डी में फॉल कर जाते हैं तो आपके लिए मिनिमम प्रॉफिट की लिमिट काफ़ी कम हो जाती है, 6% और 8%, और अगर आप 44 ए डी ए में फॉल करते हैं तो 50% होती है। अब अगर आपको जेनरिक व्यू में बताऊं ना तो 44 ए डी ए जो है ये बेसिकली प्रोफेशनल्स के लिए आई थी प्रिजम्पटिव Taxation स्कीम, तो ये प्रोफेशनल्स के लिए होती है और ये बिजनेसेस के लिए होती है 44 A D. To be very specific, तो स्पेसिफिक लिस्ट मैंने यहां पर दी हुई है, इस लिस्ट को जरा आप ध्यान से एक बार समझते हैं कि कौन-कौन सी सर्विसेज जो है वो 44 ए डी ए के अंदर कवर की जाती हैं।
सो सर्विसेज हमारी सबसे पहले लीगल सर्विसेज, यानी एक एडवोकेट, लॉयर वगैरह की ये जो लीगल सर्विसेज आप देते हैं तो वो आपका 44 ADA के अंदर कवर होता है। 50% ऑफ ग्रॉस प्रॉफिट आपको दिखाना पड़ेगा अगर आप इसके अंदर जाना चाहते हैं। और यहाँ लिमिट ध्यान रखिएगा, 44 ADA की लिमिट होती है एक 50 लाख की, मतलब अगर आपको पूरे ईयर में 50 लाख से ज़्यादा की ग्रॉस रिसीट हुई है तो आप 44 ADA में नहीं जा सकते। सर 44 ADA में नहीं जाएंगे तो कहाँ जाएंगे? फिर नॉर्मल टैक्सेशन में आपको टैक्स देना पड़ेगा, अपना बैलेंस शीट PNL आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा, जो एक्चुअल प्रॉफिट आएंगे उसके अकॉर्डिंग ITR 3 फाइल आपको करनी पड़ेगी। ITR 4 में प्रिजम्पटिव टैक्सेशन में आप नहीं जा सकते हैं। परफेक्ट, चलिए। और प्रॉफिट की लिमिट क्या होती है 44 ADA की, ये मैंने डिस्कस कर लिया ऑलरेडी। 50% ऑफ ग्रॉस रिसीट जो है वो आपको प्रॉफिट दिखाना पड़ेगा। सेकंड हमारा मेडिकल प्रोफेशन भी यहाँ पर आता है, डॉक्टर वगैरह जो होते हैं, तो डॉक्टर भी जो है अगर आप एज अ फ्रीलांस, आजकल बहुत चलता है पैक्टो ऐप, पता नहीं कौन, बहुत सारे ऐप्स आते हैं जहाँ पर कंसल्टेंसी आप देते हैं। सो एज अ फ्रीलांसर अगर आप काम करते हैं और आपकी रिसीट्स 50 लाख की लिमिट को ध्यान में रख करके चलिएगा, 44 AD आप तभी ऑप्ट कर पाएंगे अगर 50 लाख के अंडर अंडर पूरे ईयर की रिसीट्स होती हैं। उससे ज़्यादा की अगर रिसीट्स है फिर आपको नॉर्मल बैलेंस शीट पीएनएल एक प्रिपेयर करवाना पड़ेगा, एक आपको अकाउंटेंट या चार्टर्ड अकाउंटेंट को से जो है तो कंसल्टेंसी वहाँ पर लेनी पड़ सकती है। ठीक है, 44 ADA तो बहुत सिंपल रिटर्न होती है, अभी मैं रिटर्न फाइलिंग आपको दिखाऊंगा तो आपको समझ में आएगा, इसकी रिटर्न भी बहुत सिंपल होती है। तो यहाँ पर भी 50% ऑफ ग्रॉस प्रॉफिट। उसके बाद इंजीनियरिंग या फिर आर्किटेक्चर प्रोफेशनल जो होते हैं वो भी 44 ADA के अंदर कवर हो सकते हैं। अकाउंटेंसी की सर्विसेज, भाई आज आपको अकाउंटेंट का एक एग्जांपल मैं दिखाने वाला हूँ। अकाउंटेंसी की जब आप सर्विस देते हैं वो भी आपका कवर होता है 44 ADA के अंदर। आप 44 AD में नहीं जा सकते एज अकाउंटेंट, अगर आप सर्विसेज देते हैं आपको 44 ADA के अंदर ही प्रॉफिट डिक्लेयर करने पड़ते हैं। ठीक है, fifty percent of gross receipt. उसके बाद है technical consultancy, technical consultancy 44 ADA, यहाँ पर भी 50%। इंटीरियर डेकोरेशन की आप सर्विस देते हैं 44 ADA में आप जा सकते हैं 50%। कंपनी सेक्रेटरी की सर्विस ये भी 44 ADA के अंदर आ जाती है। फिल्म आर्टिस्ट को भी कवर किया गया यहाँ पर। फिल्म आर्टिस्ट के अंदर कौन कौन आता है देखिए, actor, cameraman, director, music director, art director, dance director including their assistant, editor, singer, lyricist और story writing, screen play write, dialogue write और ड्रेस डिजाइनिंग, ये भी आपके 44 ADA के अंदर कवर होते हैं। और वेब डिजाइनिंग की सर्विस, वेब डेवलपमेंट की सर्विस, टेक्निकल सर्विसेज आप देते हैं वो भी 44 ADA के अंदर कवर होता है। फ्रीलांसिंग, अदर फ्रीलांसिंग, इसके अलावा जो कोई फ्रीलांसिंग की सर्विस आप देते हैं, डिजिटल मार्केटिंग की आप सर्विसेज देते हैं, SEO, SMO की सर्विस देते हैं, वो आपका 44 AD में कवर होता है, क्योंकि यहाँ पर लिमिटेशन है। 44 ADA हर कोई ऑप्ट नहीं कर सकता। अगर आप इन प्रोफेशंस में इंक्लूड कवर हैं, वैसे आजकल बहुत सारे प्रोफेशनल प्रोफेशन हो गए हैं जो कि आप एज अ फ्रीलांसर जो है काम कर सकते हैं, बट 44 ADA के अंदर खाली इन प्रोफेशनल्स को ही कवर किया गया है यहाँ तक। इसके अलावा कोई भी सर्विसेज आप देते हैं तो वो 44 AD के अंदर कवर होती है, वहाँ पर आपको जो है फाइल करनी होती है और वहाँ पे टर्नओवर की लिमिट 8% होती है। सो इन नोट्स को आप जो है नीचे से डाउनलोड कर सकते हैं, मैं आपके रेफरेंस के लिए दे दूंगा।
उसके बाद डॉक्यूमेंट्स आपको क्या क्या चाहिए ITR filing के लिए। आपको सबसे पहले अपनी बैंक स्टेटमेंट चाहिए होती है। बैंक स्टेटमेंट से आप ये आइडेंटिफाई करेंगे कि आपकी बिजनेस की रिसीट्स कितनी है, जो आपने फ्रीलांसिंग का काम किया उससे आपको कितनी रिसीट्स मिली हैं वो आपको आइडेंटिफाई करनी है। फिर आपको अपना 26 AS और AIS check करना है। AIS एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है जो कि लास्ट ईयर ही आया था। हो सकता है फ्रीलांसिंग के अलावा भी आप कोई जॉब करते हो, या फिर कहीं पर आपने सर्विस दी हो, आपका TDS डिडक्ट हो रखा हो, या फिर आपको इंटरेस्ट मिला हो, आपको FD पे इंटरेस्ट मिला हो, तो जितने भी ट्रांजैक्शंस हैं जो कि आपके माइंड से हो सकता है स्किप हो गई हो, वो AIS से स्किप नहीं होंगी, वहां पर ज़रूर आ रही होंगी। इसलिए AIS को ज़रूर आप एक बार चेक कर लीजिए ITR filing करने से पहले। लास्टली डिडक्शन के डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। LIC की आप डिडक्शन लेना चाहते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस की डिडक्शन लेना चाहते हैं, ATGG की डिडक्शन आप ले सकते हैं एज अ फ्रीलांसर। तो इन सब की डिडक्शंस के लिए डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए, उसके बाद आप क्लेम कर सकते हैं ये सारी डिडक्शंस। ये कुछ गाइस बेसिक पॉइंट्स थे जो कि हमने डिस्कस किए एज अ फ्रीलांसर आपको कौन सी ITR फाइल करनी चाहिए। सो, जब आप प्रिजम्पटिव के लिए जाते हैं तब आपको ITR 4 फाइल करनी होती है, जब आप नॉर्मल टैक्सेशन के लिए जाते हैं तब आपको ITR 3 फाइल करनी होती है। अब एक चीज़ को और ध्यान से समझिए, कुछ ट्रांजैक्शंस आप ITR 4 में शो नहीं कर सकते हैं। जैसे कि हो सकता है आपकी कैपिटल गेन की कोई ट्रांजैक्शन हो, आप फ्रीलांसिंग में कोई काम करते हैं, साथ में आप Share Market में इन्वेस्ट करते हैं, तो आपकी कैपिटल गेन की ट्रांजैक्शन वहां पर बनती है, तो उस केस में आपको ITR 3 ही फाइल करनी पड़ेगी, क्योंकि कैपिटल गेन की ट्रांजैक्शन आप ITR 4 में कहीं पर भी नहीं दिखा सकते। सो, आपको एक बार कंसल्ट कर लेना चाहिए अपने टैक्स प्रोफेशनल से, अगर किस तरीके से जो है आपको अपनी ITR, कौन से ITR आपको ऑप्ट करनी चाहिए। अगर आपकी खाली फ्रीलांसिंग की इनकम है तो ITR 4 अगर आप लिमिट के अंदर है, 44 ADA के अंदर आते हैं, तो आप ITR 4 फाइल कर सकते हैं। चलिए अब सीधा पोर्टल पे चलते हैं, कंप्यूटेशन एक बार समझते हैं, उसके बाद में ITR filing की तरफ चलेंगे। चलिए गाइस आ चुके हैं स्क्रीन पर। सबसे पहले एक बार कंप्यूटेशन समझते हैं, फिर चलेंगे पोर्टल के ऊपर एंड अपनी फाइलिंग को स्टार्ट करेंगे। सो कंप्यूटेशन में मैं, मैं पहले समझा देता हूँ। यहाँ पर हम एक अकाउंटेंट की जो है, एक अकाउंटेंसी की सर्विस प्रोवाइड करते हैं एज अ फ्रीलांसर, उसकी ITR मैं आपको शो करने वाला हूँ। टर्नओवर जो हमारी है वो देखेंगे तो ग्रॉस रिसीट्स कितनी है, 9 लाख की ग्रॉस रिसीट्स हैं। इसका मतलब हम जो है एलिजिबल हैं 44 ADA के लिए, क्योंकि 44 ADA की टर्नओवर ग्रॉस रिसीट की जो लिमिट होती है वो 50 लाख रुपीस होती है, हमारी 9 लाख है, तो हम जो है 44 ADA को ऑप्ट कर सकते हैं। उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन आता है प्रॉफिट कितना दिखाएंगे। तो प्रॉफिट हमने यहाँ पर जो है 51% शो किया हुआ है, वैसे आप 50% भी कर सकते हैं, हमने 51% यहाँ पे शो किया हुआ है, 50 से कम नहीं कर सकते आप अगर 44 ADA को ऑप्ट कर रहे हैं। और उससे अबव की कोई लिमिट नहीं होती, अगर आप पूरा 9 लाख को अपनी इनकम शो करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, वहां पर भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कैपिटल गेन की कोई इनकम नहीं है, क्योंकि कैपिटल गेन की इनकम अगर है तो हम प्रिजम्पटिव टैक्सेशन 44 फिर ITR 4 फाइल नहीं कर पाएंगे। आज का जो हमारा सेशन रहेगा उसमें हम ITR 4 फाइल करना सीखेंगे। तो अगर आपकी कैपिटल गेन की इनकम है तो आप ITR 4 फाइल नहीं कर पाएंगे, इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा।
हाउस प्रॉपर्टी कुछ नहीं है। अदर सोर्सेज में एक सेविंग अकाउंट के इंटरेस्ट की इनकम है, उसको हम शो करने वाले हैं। बैंक अकाउंट से हमने यहाँ डिटेल एंटर की है। इसके अलावा एआईएस आप जरूर एक बार चेक कर लीजिए। एआईएस के अंदर अगर आपको कोई इनकम आ रही है हाउस प्रॉपर्टी की, कैपिटल गेन की, तो उसको भी आप ज़रूर एक बार कंसिडर कर लीजिएगा। उसके बाद एक हमने एक छोटा सा पीएनएल बैलेंस शीट, वैसे इसकी ज़रूरत नहीं थी बट फिर भी हमने प्रिपेयर किया हुआ है, ठीक है। सो कंपटीशन ये हमारी सबसे इंपॉर्टेंट है। कंपटीशन अगर आपको ये शीट चाहिए, एक्सेल शीट है, तो आप नीचे से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए moving to the portal, portal पर चलते हैं, फाइलिंग स्टार्ट करते हैं। पोर्टल पे सबसे पहले आप लॉगिन करेंगे, फाइल नाउ पे आपको क्लिक करना है, आपको असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है। करंट असेसमेंट ईयर 22 एंड 23 हमारा यहाँ चल रहा है। ऑनलाइन मोड से हम फाइलिंग करेंगे, उसके बाद हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे हमको जाना है, इंडिविजुअल सेलेक्ट करना है, कंटिन्यू हम करेंगे। ITR फॉर्म ITR 4 हम फाइल करने वाले हैं। उसके बाद प्रोसीड विद ITR 4 हमको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। लेट्स गेट स्टार्टेड पे हम क्लिक करेंगे। तीन ऑप्शंस हमको दिए जाते हैं कि टैक्सेबल इनकम जो है वो आपकी more than basic exemption limit है, पहला ऑप्शन ये है। दूसरा ऑप्शन ये होता है कि सेवंथ प्रोविजो जो है सेक्शन 139(1 का, क्या आप उसके अंडर फाइल कर रहे हैं, तो इन ऑप्शंस में से किसी में आप फॉल करते हैं तो आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई अदर ऑप्शन है तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। हमारे केस में हमारी टैक्सेबल इनकम जो है वो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से एक्सीड करती है, दैट मीन्स 2.5 लाख से एक्सीड करती है हमारी टैक्सेबल इनकम, तो वो क्लिक करके हम यहाँ पर कंटिन्यू करने वाले हैं। सबसे बहुत सिंपल रिटर्न होती है ITR 4, कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं आती, आप खुद भी इसको फाइल कर सकते हैं आसानी से। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपकी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है, प्रोफाइल ये डाल दीजिएगा, कॉन्टैक्ट डिटेल आप अपनी करेक्टली एक बार चेक कर लीजिएगा। नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट में आप क्या सेलेक्ट करेंगे, जब आप फ्रीलांसिंग करते हैं तो सबसे नीचे आप जाएंगे, नॉट एप्लीकेबल या फिर अदर्स में से आप कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। सो अदर्स हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं। फिर फाइलिंग सेक्शन 139(1, जब आप बिफोर ड्यू डेट फाइल करते हैं तो 139(1 के अंदर आप फाइल करते हैं। अगर आप आफ्टर ड्यू डेट फाइल कर रहे हैं तो बिलेटेड रिटर्न जो है इस पे आपको सेलेक्ट करना है। Filing in response to notice का रिप्लाई जब आप करते हैं तब यहाँ पर आपको करना होता है, तो इसको अभी आपको कुछ नहीं छेड़ना, वो चीज़ हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं आज। नीचे आप जाएंगे, have you opted for tax regime, new tax regime under 115 B A C and file form 10 I E. So अगर आपने न्यू टैक्स रिजीम को ऑप्ट किया था पिछले ईयर में, यहाँ पर AY 21-22 की बात हो रही है, यानी पिछला वाला जो हमारा ईयर था, तो पिछली ITR जब आपने फाइल की तो वहां पर क्या आपने ऑप्ट किया था 115 BAC। ये क्या चीज़ होती है, न्यू टैक्स रिजीम होती है, जहां पे आपके टैक्स रेट कम कर दिए गए हैं, लेकिन आपकी डिडक्शंस जो हैं और एग्जम्पशंस जो हैं उनको आपसे ले लिया गया है, तो उसको आप क्लेम नहीं कर पाएंगे और आपका टैक्स रेट जो है उसको थोड़ा सा कम कर दिया गया है। ठीक है, तो हमने ऑप्ट नहीं किया था तो हम यहाँ पर नो करेंगे। नो करने के बाद फिर हमसे पूछा जा रहा है option for current assessment year. Current assessment year में आप क्या चाहते हो, क्या आप उसको ऑप्ट करना चाहते हो या नहीं चाहते हो, तो करंट ईयर असेसमेंट ईयर में हम, हम उसको ऑप्ट नहीं करना चाहते, हम नो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में Are you filing, तो ये हमसे यहाँ पर नो हो रखा होगा ऑलरेडी, ये देखिए नो है, यहाँ पे आपको कुछ नहीं छेड़ना। उसके बाद whether this return is filed by representative assessee, यहाँ पर आप नो करेंगे अगर आप खुद फाइल कर रहे हैं तो। लास्ट में बैंकिंग डिटेल आपकी आती है। अब बैंकिंग डिटेल ध्यान रखिएगा, अगर आपको कोई टीडीएस का रिफंड बनता है, कोई आपका रिफंड अगर आपको क्लेम करना है तो आपका प्री वैलिडेटेड बैंक अकाउंट होना चाहिए। सो एक बैंक अकाउंट जरूर प्री वैलिडेट करवा लीजिए। हमारे केस में दो अकाउंट है, एक हमारा प्री वैलिडेट हो रखा है और वही हमने रिफंड के लिए सेलेक्ट किया हुआ है, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। उसके बाद में आप यहाँ पर नीचे जा करके कन्फर्म कर सकते हैं। पर्सनल इन्फॉर्मेशन कंफर्म हो गई। ग्रॉस टोटल इनकम आपको यहाँ पर डालनी है। ग्रॉस टोटल इनकम में आपसे पूछा जा रहा है कि कोई एग्जम्पशन या ये वाली डिडक्शंस आप क्लेम करना चाहते हैं, तो ये इसमें से कोई भी डिडक्शन हम क्लेम नहीं करना चाहते। आपके केस में है तो आप येस करके उसकी अमाउंट डाल सकते हो। बेसिकली सैलरी से रिलेटेड यहाँ पर जो है एग्जम्पशन दी हुई है। जब आप फ्रीलांसिंग करते हैं तो शायद आप जॉब तो नहीं करते होंगे, करते हैं तो आप सैलरी की डिटेल भी यहाँ डाल सकते हो। ITR 4 में आप सैलरी की डिटेल भी डाल सकते हो और अपनी जो फ्रीलांसिंग का आप काम करते हैं वो भी डाल सकते हैं। बहुत सारा होता है ना, जैसे पार्ट टाइम में आप अकाउंटेंसी का काम करते हैं, आप अकाउंटिंग, आप एक अकाउंटेंट है, कहीं पे जॉब करते हैं और पार्ट टाइम में कहीं पर आप जो है काम भी करते हैं, अकाउंटिंग की सर्विसेज भी देते हैं, तो वहाँ पे सैलरी की डिटेल भी आप डालेंगे। और जो ITR freelancing वाला काम है, इसको बेसिकली फ्रीलांसिंग बोला जाता है, जो आप पार्ट टाइम में काम करते हैं, या फिर आजकल तो फ्रीलांसिंग लोग फुल टाइम में भी करते हैं। सो वो डिपेंड करता है आपकी सिचुएशन के ऊपर कैसे आप काम कर रहे हैं। तो इसमें आप बेसिकली डाल सकते हैं, सैलरी की इनकम भी डाल सकते हैं और अपना जो आप फ्रीलांसिंग का काम करते हैं उसकी इनकम भी आप ITR 4 में मेंशन कर सकते हैं। तो सैलरी की डिटेल्स आप यहाँ एडिट करके अपनी सैलरी की डिटेल्स पुट कर देंगे। हमारे केस में सैलरी की डिटेल नहीं है, ओनली फ्रीलांसिंग वाला जो केस है वो हम डिस्कस कर रहे हैं। हाउस प्रॉपर्टी में अगर आपने कोई होम लोन लिया हुआ है उसका इंटरेस्ट आप पे करते हैं तो यहाँ पर आप हाउस प्रॉपर्टी में एंटर कर सकते हैं। ऐड डिटेल करेंगे ब्रेकअप की, तो यहाँ पर आपका आ जाता है हाउस प्रॉपर्टी सेल्फ ऑक्यूपाई आपने की हुई है, लेट आउट की हुई है, डीम लेट आउट की हुई है। इंटरेस्ट कितना पेबल ऑन बोरोड कैपिटल, तो जो इंटरेस्ट की अमाउंट है वो आप यहाँ पर पुट करके यहाँ पर आपको डिडक्शन मिलती है। तो अगर 2 लाख तक की जो है मैक्सिमम डिडक्शन मिलती है पूरे ईयर की, 2 लाख तक का इंटरेस्ट अगर आपने पे किया है, उससे ज़्यादा की नहीं मिलेगी, मैक्सिमम 2 लाख की लिमिट जो है वो यहाँ पर होती है। ठीक है, तो अगर आप इंटरेस्ट पे करते हैं होम लोन का वो यहाँ पर पुट कर दीजिए। हम नहीं, हमारे केस में नहीं है तो हम कैंसिल कर देते हैं। मूविंग बैक, यहाँ पर एक बार डिटेल्स को और नीचे चलते हैं। इनकम फ्रॉम बिजनेस और प्रोफेशन, यहाँ पर हमको जो है प्रोफेशन, मैंने आपको अकाउंटिंग प्रोफेशन का जो है वो केस यहाँ पर दिखा रहा हूँ। अकाउंटेंसी की जब आप सर्विस देते हैं तो 44 ADA में आप जाते हैं। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, तीन चीज़ें आपको दिखेंगी, बिजनेस, प्रोफेशन और गुड कैरेज। गुड कैरेज एक डिफरेंट केस होता है, उसको कभी बाद में डिस्कस करेंगे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो ये प्रोफेशनल वाला केस होता है। तो प्रोफेशनल पे आकर के यहाँ पे आपको अपना नेम ऑफ बिजनेस देना है। सो ये बेसिकली हमने कॉम्पिटिशन में बनाया हुआ है। बिजनेस कोड आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अब जो बिजनेस कोड आएंगे वो आपके सर्विसेज से रिलेटेड आएंगे, प्रोफेशनल सर्विस जो हमने डिस्कस करी थी उनसे रिलेटेड आएंगे। तो software development, other software consultancy, data processing, बीपीओ, लीगल प्रोफेशन यहाँ पर आ गया, accounting, book keeping and audit profession जो होता है, तो अगर आपकी एक सीए फर्म है, so as a CA firm भी आप अगर प्रिजम्पटिव में जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जा सकते हैं, 44 एडीए के अंदर आप ऑप्ट कर सकते हैं। Accounting, book keeping and auditing profession जो है यहाँ पर आपका कवर हो जाता है। और इसका जो कोड हमारा है वो 16002 इसका कोड होता है, आप नोट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में अगर आप कुछ देते हैं तो वो आप डिस्क्रिप्शन भी यहाँ दे सकते हैं, ऑप्शनल होता है डिस्क्रिप्शन। ग्रॉस रिसीट आपको मेंशन करनी है तो हमारे केस में 9 लाख की थी, और फिर 50% हमको जो है एटलीस्ट दिखाना होता है, तो कितना हम दिखा रहे थे, 4,60,000। अभी एरर आ रहा है, वो यही एरर आ रहा है कि 50%, अभी मैंने कुछ मेंशन नहीं किया तो ये कंसिडर कर रहा है कि आपने जीरो इनकम शो की है। तो 9 लाख की जब आपकी ग्रॉस रिसीट है तो जीरो तो आप शो कर नहीं सकते, आपको एटलीस्ट कम से कम 4,50,000 तो शो करनी है। सो 4,60,000 है वो हम यहाँ पर क्लेम कर लेते हैं एंड फिर हमारी एरर यहाँ से चली जाएगी। इसको हम ऐड करेंगे तो हमारी ये डिटेल्स यहाँ पर ऐड हो जाएंगी। मूविंग फर्दर, सैलरी तो कोई थी नहीं हमारे केस में, हाउस प्रॉपर्टी भी नहीं थी, पीजीबीपी में हमने डिटेल्स डाल दी हैं जो प्रिजम्पटिव वाली होती हैं। अदर सोर्स में हमारी एक इंटरेस्ट थी, सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट, उसको पुट कर देते हैं 3540। सो यहाँ पर आपको यस करना है, do you have interest income from saving bank account in India, यहाँ पर आप यस क्लिक करेंगे एंड 3540 जो आपका इंटरेस्ट है वो आप यहाँ पर पुट करेंगे। एक बार अपना 26, AS और AIS जरूर चेक कर लीजिएगा। मैं बता देता हूँ कहाँ से। सर्विसेज में आप जाएंगे, सर्विसेज में नीचे आपको मिलता है एनुअल इन्फॉर्मेशन स्टेटमेंट, प्रोसीड करेंगे तो यहाँ से आपका AIS separate portal होता है, AIS पे आप जाएंगे, यहाँ एनुअल इन्फॉर्मेशन स्टेटमेंट पे आप जाएंगे, ये आपकी पूरी AIS की डिटेल आ जाएगी, SFT information, payment of tax, demand and refund, other information. यहाँ से एक बार डिटेल चेक कर लीजिएगा क्या क्या डिटेल्स आपकी वहाँ पर आ रही हैं, उसके बेसिस पर आप अपनी कॉम्पिटिशन प्रिपेयर कीजिएगा। कोई इनकम मिस कर देते हैं तो कई बार ये होता है कि ई कैंपेन में आपके पास नोटिस भी आ जाते हैं, तो इन छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आप अपना Compliance जो ITR का वो बिल्कुल करेक्टली कर पाएंगे। नीचे जा करके इसको हम कंटिन्यू कर देंगे। सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट था, हमने पुट कर दिया है 3540। एक डिडक्शन है हमारी कौन सी, 80C की 10,060 की। सो, इसको हम पहले कंफर्म कर देते हैं। सो ग्रॉस टोटल इनकम हमारी यहाँ पर आ चुकी है। अब डिडक्शंस की जो डिटेल है वो यहाँ पर अभी पहले आपको एक बार डिस्क्लोजर देने पड़ेंगे, बिजनेस के कुछ पर्टिकुलर्स देने पड़ते हैं, उसके बाद में डिडक्शन की डिटेल हम देंगे। तो फाइनेंशियल पर्टिकुलर्स ऑफ बिजनेस आपको देने हैं, यहाँ पर कुछ डिटेल्स डालनी होती है, सारी डिटेल मैंडेटरी नहीं होती, चार डिटेल मैंडेटरी होती है, क्रेडिटर, डेटर, उसके बाद इन्वेंट्री और कैश इन हैंड। तो ये आपको जो है डालनी होती है। पीएनएल वैसे हमने बनाया हुआ है, वरना आप एस्टिमेट बेसिस पे भी डाल सकते हैं। तो बैलेंस शीट हमारी यहाँ पर है, तो बैलेंस शीट से हम डालेंगे क्रेडिटर्स हमारे कितने हैं, क्रेडिटर्स 70590, क्रेडिटर्स है हमारे 70590। उसके बाद में इन्वेंट्री कितनी है, इन्वेंट्री अगर आप देखिए सर्विस देते हैं तो इन्वेंट्री का तो कोई पॉइंट आता नहीं, इसको आप जीरो डाल सकते हैं। सन्ड्री डेटर जो है वो आप डाल सकते हैं।
तो सन्ड्री डेटर हमारे केस में कितना है, five zero nine double zero, five zero nine double zero है। और बैलेंस विद बैंक कितना है, नहीं कैश इन हैंड डालना है ना, तो कैश इन हैंड मैंडेटरी है, three zero four double zero, three zero four double zero. Bank से देख करके अपनी बैंक स्टेटमेंट से आप जो है आपका जो बैंक बैलेंस है मतलब क्लोजिंग का थर्टी फर्स्ट मार्च का, वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो four zero five nine zero, four zero five nine zero ये डिटेल आप डाल सकते हैं। जो मैंडेटरी है वो तो ज़रूर डालनी है, ऑप्शनल वाली डिटेल जो है वो आप छोड़ सकते हैं। तो ये डिटेल डालने के बाद में आप यहाँ पर नीचे ऐड करेंगे। अब यहाँ पर आपका हो सकता है मैच ना हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एक्सट्रैक्ट्स होते हैं तो मैच कराना ज़रूरी नहीं है। अगर आप जीएसटी में रजिस्टर्ड है तो जीएसटी की डिटेल और जीएसटी का टर्नओवर जो होता है, जीएसटी की जो सप्लाई होती है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं, ये भी ऑप्शनल होता है। उसके बाद में एग्जाम्प्ट इनकम कोई है तो वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। एंड फिर ये डिटेल डालने के बाद आप यहाँ पर कंफर्म करते हैं। अब हमको डालनी होती है डिडक्शंस की डिटेल। टोटल डिडक्शंस में हम जाएंगे तो एक हमारी डिडक्शन थी कौन सी, one double zero six zero. So eighty C की में हम येस करेंगे और येस करके one double zero six zero. आपकी और कोई डिडक्शन है तो वो भी आप यहाँ से येस करके उसको क्लेम कर सकते हैं। एटी टी टी ए की भी हमारी सेविंग बैंक अकाउंट का कुछ इंटरेस्ट हमको मिला था, चेक कर लेते हैं एक बार अदर सोर्सेज में थ्री फाइव फोर जीरो का, तो यहाँ पर येस करके अभी हम बाद में इसका फील्ड आएगा वो हम फाइल करेंगे। यहाँ पर हम क्या करते हैं, कंटिन्यू कर देते हैं। एटी टी टी ए वाला जो होगा वो यहाँ नीचे आएगा। आ, एक सेकेंड रुकिए, ये रहा। अगर आपका यहाँ पर नहीं आ रहा तो आप यहाँ पर जो है शो ऑल कर सकते हैं, तो नीचे से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ये रहा हमारा एटी टी टी ए पे आप सेलेक्ट करेंगे, इसको आप ऐड कर दीजिए। तो जितना बैंक अकाउंट में आपको इंटरेस्ट मिला था three five four zero, ten thousand तक का आपको जो है एटी टी टी ए के अंदर इंटरेस्ट की डिडक्शंस मिल जाती है। थ्री फाइव फोर जीरो पे यहाँ आप डाल करके इसको ऐड कर देंगे तो एटी टी टी ए की डिडक्शन हमारी यहाँ पर क्लेम हो गई और एल आई सी की जो डिडक्शन थी, ये दो डिडक्शन हमने यहाँ पर क्लेम कर ली। इसके अलावा कोई और डिडक्शन है तो वो भी आप यहाँ पर सिंपली क्लेम कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल रिटर्न होती है I T R four. और उसके बाद टैक्स पेड की डिटेल यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाती है ए I S से, जो जो टैक्स पे किया होता है उसकी डिटेल आ जाती है। अगर सैलरी पे जॉब करते हैं आपका टी डी एस डिडक्ट हो रखा है उसकी डिटेल यहाँ पर आ जाती है। अदर देन सैलरी वाला टी डी एस है तो फ्रीलांसिंग पे हो सकता है आपका टेन परसेंट या टू परसेंट टी डी एस करता हो, और वन नाइन्टी फोर जे वाला जो प्रोफेशनल वाला होता है तो उस केस में आपका टी डी एस यहाँ पर शो करता है। नहीं कर रहा तो आप मैनुअली डाल सकते हैं। और आ, लेकिन एक चीज़ चेक कर लीजिए, मैनुअली डालते टाइम आपके ए I S में और फॉर्म ट्वेंटी सिक्स ए एस में वो टी डी एस ज़रूर आ रहा हो, वरना आपकी एरर जो ITR प्रोसेस होगी उसमें एरर आ सकता है। उसके बाद हो सकता है आपका कुछ टैक्स बन रहा हो, तो टैक्स के केस में आपने टैक्स की पेमेंट करी है, एन एस डी एल पे चालान बनाया। टैक्स की पेमेंट कैसे की जाती है आपको मैं बता देता हूँ। N S D L E payment पे ई पेमेंट आप डालेंगे तो यहाँ पर आपका जो है आ जाएगा। चालान नंबर 280 होता है, यहाँ से आप अपने जो भी टैक्स बनता है सेल्फ असेसमेंट टैक्स आप यहाँ से पे कर सकते हैं, इनकम टैक्स, और जो हम ITR filing के टाइम पर टैक्स पे करते हैं उसको बोलते हैं सेल्फ असेसमेंट टैक्स, यानी वो टैक्स जो आपने खुद असेस किया है। 300 इसका हेड होता है। बैंकिंग चैनल से आप कौन सा मेथड सेलेक्ट करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। पैन डाल सकते हैं, असेसमेंट ईयर, बाकी डिटेल फिल करके उसके बाद प्रोसेस करके आप बैंकिंग स्क्रीन पे चले जाते हैं, वहाँ पे आप अपनी अमाउंट डाल सकते हैं और टैक्स की पेमेंट कर सकते हैं। फिर जो आपका चालान बनता है उस चालान को आपको सेव करके रखना होता है, उस चालान की डिटेल आप यहाँ डालते हैं, advance tax and self assessment tax. यहाँ पर आप ऐड करेंगे, BSR कोड डालना होता है, यहाँ पर सीरियल नंबर आप डालेंगे और डेट ऑफ डिपॉजिट जब आपने डिपॉजिट किया उसके बाद में आप कंफर्म कर देंगे तो टैक्स की डिटेल जो आपने पे की होती है मैनुअली उसको आपको यहाँ पर मैनुअली डालना होता है, ठीक है। और उसके बाद सारी डिटेल्स डालने के बाद और चेक करने के बाद आप इसको कंफर्म कर सकते हैं। तो टैक्स पेड जितना आपने किया है वो डिटेल आपकी यहाँ पर कंफर्म हो जाती है। उसके बाद में टैक्स, टोटल टैक्स लाइबिलिटी, और अगर कोई और लाइबिलिटी आपकी बनती है तो वो यहाँ पर सिस्टम अपने आप कैलकुलेट करेगा, ये आपको बताएगा कि आपकी टैक्स लाइबिलिटी कितनी बनती है, क्या बनती है। तो हमारे केस में तो नहीं बनेगी कोई टैक्स लाइबिलिटी क्योंकि हमको 87A की रिबेट मिल जाएगी। यहाँ पे आप कैलकुलेशन में देखेंगे तो ये देखिए रिबेट वैसे तो टैक्स हमारा बना है 9997 का, बट 87A की एक रिबेट मिलती है तो उसकी वजह से हमारा कोई भी टैक्स नहीं बना। और हम यहाँ पर फिर क्या करेंगे, कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद में आप प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद में आपको दिखाएगा अगर कोई रिफंड बनता है तो यहाँ पे आपका रिफंड दिखाएगा, कोई टैक्स बनता है तो टैक्स दिखा करके नीचे यहाँ पर आ रहा होता है पे नाउ और पे लेटर। पे नाउ ही सेलेक्ट करना, पे लेटर कभी सेलेक्ट मत करना, दिक्कत आ जाती है उससे, ठीक है। और पे नाउ करके आप यहीं पहुंच जाते हो, तो यहाँ पे डिटेल डाल के आप टैक्स की पेमेंट कर सकते हो अगर कोई टैक्स आपका बनता है तो। प्रीव्यू रिटर्न पे आप जाएंगे तो जो रिटर्न आपने फाइल की यहाँ से सेलेक्ट करके आप प्रोसीड टू प्रीव्यू पे जाएंगे और सारी डिटेल पूरा एक प्रीव्यू आपका यहाँ पर शो हो जाएगा। ये देखिए जो रिटर्न, जो डेटा डेटा आपने डाला है, जो डिटेल्स है वो यहाँ पर आपकी शो हो जाएंगी। उसके बाद आप प्रोसीड टू वैलिडेशन पर जाएंगे तो एक बार वैलिडेशन चेक होगा, वैलिडेशन सक्सेसफुल हो गया। उसके बाद आप प्रोसीड टू वेरिफिकेशन करेंगे तो आधार ओटीपी जो होता है उसकी हेल्प से आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। सो, इतने सिंपल स्टेप से आप एज अ फ्रीलांसर अपनी ITR फाइल कर सकते हैं। लेकिन कुछ चीज़ों का ध्यान रखिएगा कि अगर आप 44 ADA में जा रहे हैं तो प्रॉफिट आपको 50% दिखाने हैं। 44 ADA की एक लिमिट होती है, 50 लाख तक का ग्रॉस रिसीट है पूरे ईयर का, तभी आप जो है उसके अंदर जा सकते हैं। सो, अगर इसके अलावा कोई और कंसल्टेंसी आपको चाहिए, आपको अपनी ITR फाइल करवानी है, कोई गाइडेंस आपको चाहिए, तो नीचे मैंने कॉन्टैक्ट डिटेल दी हुई है, वहां से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं हमको। Thank you so much guys for joining today session. आशा करता हूं आपको सेशन पसंद आया होगा। Please do consider for subscribing our channel. इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हम लाते रहते हैं अपने चैनल के ऊपर। Thank you so much, have a great time. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.